नमस्कार मेरा नाम है आस्था और आप देख रहे हैं दिललन टॉप का डेली फाइनाशल बुलिटन खर्चापानी आज खर्चापानी में बात करेंगे कि कैसे चीन में कोरोना की एक और लहर दो साल बाद कई चीजे दोहरा रही है चीन के कई शेहरों और इंडस्ट्रियल बेल्स में लोगडाउन के चलते भारत में कंजूमर गुड्स, इलेक्ट्रोनिक्स और आटो कॉंपोनेंट्स की सप्लाई बंध होने की कगार पर पहुँच चुकी है कई कंपनियों ने कहा है कि अप्रेल से वे अपना उत्पादन घटाएंगी ऐसे में आशंका जटाई जा रही है कि मुबाइल, लाप्टॉप, माइक्रोवेब, अवन्स लेकर गाडियों तक थी कीमते बढ़ सकती है हम जानेंगे कि ये सप्लाई क्रंच गंभीर हुआ तो इंडस्ट्री से लेकर हमारी आपकी शॉपिंग पर क्या आसर पड़ेगा साथ ही बात करेंगे कैसे दिवालिया कंपनी की जिसे उबारने के लिए देश की बड़ी कंपनियों का सहारा तो मिला लेकिन उसके शेरों का मूल जीरो होने से कोई नहीं रोप पाएगा क्या इस कंपनी में पैसा लगाने वाले आम निवेशकों के हाथ कुछ भी नहीं लगेगा इन सभी सवालों पर बात करने के लिए आज हमारे साथ होंगे फाइनांचल एक्सपर्ट शरत कोली लेकिन सबसे पहले आज की आर्थिक सुर्क बाबारामदेव की अगवाई वाली कंपनी रूची सोया के एफपियो यानि फॉलो ऑन पब्लिक ओफर के लिए प्राइस बैंड जारी होने के अगले ही दिन आज स्टॉक मार्केट में कमपनी के शेर 17 फीसदी तक तूट गए मौजूदा कीबदों बर 35 फीसदी डिसकाउंट देते होई रविवार को रूची सोया के एफपियो का प्राइस बैंड 615 से 6500 रुपे तक किया गया था ये फपियो 24 से 28 मार्च के बीच सब्सक्राइब किया जा सकता है लेकिन आज मार्केट खुलते ही बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पर रुची सोया के शेर लास्ट क्लोजिंग प्राइस एक हजार चार रुपे से गिर कर 831 रुपे तक पहुँच गए हाला कि बाद में इन में recovery आई और तलब है कि यही वो company है जिसके share खरीदने की सला बाबारामदेव ने अपने एक योग सत्र के दोरान दे डाली थी इसके लिए सेबी ने उनके खिलाफ कारवाई भी की थी पिछले अक्टूबर में बाबारामदेव पिछले साल ने एक यो समों के उलंगन के लिए बाबा को कड़ी फटकार लगाई थी सेबी का नियम है कि किसी company से जुड़ा कोई अधिकारी या व्यक्ति company के share खरीदने के लिए public में लुभावने बयान नहीं दे सकता कोई व्यक्ति किसी company के share खरीदने के लिए किसी को सला तभी दे सकता है जब financial advisor के तौर पर सेबी में registered हो दूसरी सुर्खी cryptocurrency में निवेश करने वालों को निराश करने वाली है सरकार ने आज सफाई दी है कि किसी crypto asset में हुए नुकसान को दूसरी crypto asset के against set off नहीं किया जा सकता law set off करने का मतलब ये है कि जैसे हम share market में निवेश करते हैं किसी share में फायदा होता है किसी में नुकसान इसी तरह किसी साल फायदा होता है और किसी साल हम नुकसान में रहते हैं ऐसे में income tax के मद्दे नजर short term या long term capital gain का calculation करते समय हमें ये छूट होती है कि एक share में होते हुए नुकसान को दूसरे share में हुई कमाई में adjust कर सके यानि ऐसा करके हम अपनी taxable income गटा सकते हैं लेकिन ये सुविधा क्रिप्टो करन्सी के मामले में नहीं मिलने वाली केंद्रे वित्तराजमंत्री पंकर चौधरी ने आज लोग सभा में यही जानकारी दी इसके अलावा क्रिप्टो माइनिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को cost of acquisition की तरज पर income tax deduction नहीं मिल सकता एक फरवरी को पेश बजट में वित्तमंत्री निर्मला सीता रमन ने कहा था किसी crypto asset या virtual digital asset की transfer से हुई income पर 30% दी tax लगेगा इसके अलावा 1% TDS लगाने की बाद भी कही गई थी अब आते हैं आज के बड़े मुद्दे पर चीन के कुछ हिस्सों में lockdown से consumer electronics और auto component की supply ठप होने लगी है Economic Times की report कहती है कि ज्यादा तर consumer goods और auto company अगले महीने से उत्पादन घटाने या बंद करने की तयारी कर रही है चीन में Apple, Toyota और Volkswagen ने अपना उत्पादन पहले ही बंद कर रखा है जो company चीन से finished goods या बना-बनाया माल मांगती है उन्हें भी inventory किल्ड से जूजना पड़ सकता है क्यों बने ऐसे हालात और संकट जारी रहा तो इसका हमारी जरूरतों और खर्चों पर क्या आसर होगा इसके बारे में हमने अपने experts से बात की जानते हैं उन्होंने क्या कहा परिपेक्ष इसका कुछ ऐसे जाता है कि जब करोना वाइरस जब फैलना शुरू हुआ था और गल्वान वैली का जब incident हुआ था यह मैं आपको 2020 की बात कर रहा हूं और उस समय लोगों ने आपको याद होगा कि बजारों में निकल निकल के चीनी समान का बहिशकार करना शुरू किया था कि हम चीन का इस्तिमाल नहीं करेंगे चीन के समान का इस्तिमाल नहीं करेंगे जोगी गल्वान वैली का जो incident हुआ था उससे सारा का सारा भारत वर्ष रुष्ट था, बहुत रोश था, कि चाइना ने ऐसी हरकत करी, और फिर उसके बाद करोना वाइरस आया, और ये सारा आत्म निर्भर भारत अभियान का भोचना की गई, एक नारा दिया गया प्रधान मंत्री जी द्वारा, बहुत अच्छा न इसको बाइलेटरल कहते हैं, कितना आयात होता है, कितना निर्यात होता है, जो जोड़ लेते हैं, तो उसको बाइलेटरल कहते हैं, कितना एक देश, दूसरे देश को आपस में आदान-प्रदान करता है, वो करीब 75 से 80 billion dollar का था, और ये मैं कोई कटाक्ष नहीं कर रहा हूं पर मैं आपको बता रहा हूं कि हमारा देश किस प्रकार चाइना के सामान पर निर्भर है, इतना सब होने के बाद भी, आज जब हम बात करते हैं, तो हमारी चीन से जो पूरी bilateral trade है, वो 100 billion dollar जा चुकी है, 100 billion dollar को पार कर चुकी है, तो ये जब है, जब हमने एक निर्ने लिया पर इसमें कड़वा सच ये है, कि कुछ शेत्र ऐसे हैं, जहां पर हम चीन पर पूरी तरह निर्भर हैं, और ये जिसका आपने जिकर किया, electronics, ये एक ऐसा शेत्र और components, ये एक ऐसा शेत्र है, जिस पर हम बहुत जादा चाइना पर निर्भर हैं, और निर्भरता किसी-किसी आइटम पे तो 80-90% तक भी है, तो 80-90% का मतलब है कि अगर आप मान लीजे, मुबाइल फोन बनाते हैं, भारत में, जो एसेंबल किये जाते हैं, बनते कामें एसेंबल होते हैं, उसके करीब 80-85% किसी-किसी मुबाइल पोन में 75% फुल मिला कि हम उसतन लें, तो 80% हमारी electronic components की निरभरता है, और बहुत सारी चीजे तो आपने देखा होगा कि यहां पर जो हम finished products खरीदते हैं, जो बना-बनाया समान हम खरीदते हैं, मदार से आप को electronic समान जाके खरीदते हैं, तो वो बहुत लोग शायद नहीं जानते, कि वो बना-बनाया वहां से आता है, और भार अपना लगाएं ये, तो इसको देखते हुए परिस्तिती समय जो चीन में करोना वाइरस का विस्पोर्ट हो गया है, हाला कि हमें एक बात ध्यान लखनी चाहिए, कि हमें चीन से जो खबरे आती है, उन पर विश्वास करना, उन पर यकीन करना, ये विश्वास करना नहीं क करोना वाइरस हुआ या नहीं हुआ, हुआ तो जरूर है, क्योंकि वो तो पक्का है कि हुआ है, पर किस एक्स्टेंट तक हुआ है, ये नंबर्स पर यकीन करना बहुत कठेन होता है, इस बात का जो हिस्टरी है, वो इस बात का प्रमार देती है, आप 2020 से देखें, कि कितनी वहाँ पर मौते हुई, कितने लोगों में फैला, इस बात पर बहुत ही कांट्रोवर्सी है, तो कुल मिला के देखें, तो हम हौंग कॉंग हो गया, और जो इलेक्रोनिस्ट का गड़ है चाइना में, जिसको हम चेंजेल कहते हैं, वहाँ पर जहाँ से ज़ादा तर भारत मे इंपोर्ट किया जाता है, इलेक्रोनिक का समान, कंपोनेंट्स, पुर्जे कहलीजे आप, और बहुत सारा बना-बनाया समान, जो बिल्पुल रेडी टु सेल समान होता है, तो वहाँ पर करोना वाइरस के विस्पोर्ट से लॉग्डाउंस लग गए हैं, इस समय शंगाय, बेजिंग जैसे शेहरों में भी चाइना की जो जीरो कोविड पॉलिसी थी, वो बहुत कामियाब नहीं रही, और करोना वाइरस का विस्पोर्ट और इस विस्पोर्ट का पैटर्न अगर आप देखेंगे, अलाकि ये एक डॉक्टरी विशे है, जो साइंटेस्स करोना को स् ही देता है, फर्वरी मार्च 2020 के पहले चीन में हुआ, उसके बाद ये अमेरिका रश्या में गया, तो अगर ये लॉक्डाउंस बढ़ते हैं और ये लॉक्डाउंस जाधा दिन तक रहते हैं, तो लाजबी बात है कि यहां पर उसके इंपोर्ट का फरक पड़ेगा, दूस हम वहां का उधार ले लेते हैं, तो अगर आप सदर बजार के जाधातर व्यापारियों से बात करेंगे, जो कि बहुत जाधा इंपोर्ट करते हैं चाइना से, वह आपको सब एक ही बात कहेंगे, कि हम 30 से 45 दिन का स्टॉक अपने पास पहले से मंगा के रखते हैं, तो अग ये दिक्त दिखनी शुरू हो जाएगी, मतलब जितना इनके पास स्टॉक है, वो स्टॉक कंज्यूम होना शुरू हो जाएगा, वो स्टॉक यूज होना शुरू हो जाएगा, उसके बाद स्टॉक बाकी नहीं रहेगा, कुल मिलाके अगर इसका अर्फ ये समझें, कि आप जब कोई मोबाइल फोन, कोई लैपटॉप, कोई भी अन्य इलेक्ट्रोनिक समान खरीदने जब बाजार में जाएगे, तो आपको ये जवाब सुनने को मिल सकता है के साथ, ये अब स्टॉक में नहीं है, अब आपको ये चीजें ऐसी होती है, कि गिफ्ट बगेरा दी जात तो ये चीजें बिलकुल खान-पान के समान की तरह एक जरूरत बन जाती है, उस समय आपको ये जवाब सुनने को मिलेगा कि अभी नहीं है, या इस पे लोग फिर ब्लैक करना शुरू कर देते हैं, इसकी कीमते एकदम बढ़ जाती है, जो जिसके पास टॉक होता है, वो उ इलेक्ट्रोनिक का समान आने वाले एक-दो हफते में खरीदना था, मुझे नहीं पता कितने लोग जाकर कल पर सो ही शायद वो खरीद ले, पर अगर ये लाइन लगती है इलेक्ट्रोनिक के दुकानों पर बहुत सारी दुकानों पर आप सुननेते हैं, और अगर आप चीन की बात करें, तो चीन में उधारर के तौर पर हम आपल के फोन्स लेते हैं, जो की सबसे प्रचले मुबाइल फोन्स में आते हैं, उसको फॉक्सकोन करके एक कंपनी है चाइना में, जिसको एपल ने ये मैनेफाक्रिंग आॉट्सोर्स की हुई है, फॉक्सकोन के यूनिट रुक गए हैं वहाँ काम नहीं चल रहा है रोक दिये गए हैं कोविड टेस्टिंग के लिए और कोविड विस्पोर्ट की वज़ा से आप आप आटोमोबीस लीजिए जिसमें गाडियां आती हैं गाडियां पहले ही हम देख रहे हैं कि पिछले दो साल से भी जादा जो सेमी कंड़क्टर चिप्स हैं जिसको हम स्मार्ट चिप्स कहते हैं उसकी वज़े से सिलिकॉन चिप भी कहते हैं उसकी वज़े से पहले ही गाडियों की बिक्री पर फरक पड़ा है त्योंकि गाड़ी का जो दिमाग होता है जो सारा संचालन होता है व तीन महीने बार दीजेगा वो गाड़िया जिनके बेचने के लिए डीलर्स मारे-मारे फिटते थे के गाड़ी ले लो गाड़ी जागे आपको बंट मिल जाती थी आपको तुरंट फाइनाइन्स और अभी गाड़ी ले लिजे उन गाड़ी की 6-6 महीने की वेटिंग यह स्मा लीजिए उनकी समस्या के लिए मुझे लग रहा है हमें कमर कसके त्यार हो जाना चाहिए अगर यह समस्या चीन में बढ़ती है और चाइना जैसा भारी आबादी वाला शे जिसकी 140 करोड से भी जादा की आबादी है अगर वहां पर करोना वाइरस का विसपोट होता है अला पहलता है तो चाइना बहुत सक्ती करेगा चीन की एकॉनमी पर चीन की अर्थ विवस्ता पर इसका सीधा सीधा असर होगा वाहां की मैनिफैक्ट्रिंग वहां का एक्सपोर्ट और क्योंकि भारत का बाइनेटरल ट्रेड इस समय सो बिलियन डॉलर से भी जादा का है तो यह चीन पर हमारी इंडस्ट्री की निर्भरता या डिपेंडेंस कितनी ज्यादा है इसका अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि electronic goods, auto और दूसरे कई सेक्टर में और सतन 75 फीजदी का चामाल चीन से आता है हमारे micro, small और medium enterprises यानी MSME तो बिना Chinese raw material और machinery के सर्वाइव ही नहीं कर सकती, अगर ऐसा नहीं हुआ तो हम कभी भी मुश्किल में पढ़ सकते हैं और अगर ऐसा हो सकता है तो हमें इसके लिए क्या करना चाहिए, जानते हैं, expert ने क्या राएदी पीछे हमने देखा करोना वाइरस की वज़े से ब्रेक लगी 2020 में, 2021 में, अब फिर ये ब्रेक लगने को हो रही है, यही सोच के प्रधान मंत्री जी ने जब आतम निर्भर भारत अभियान का नारा लगाया था, शायद कहीं दिमाग में ये होगा, हाला कि उसमें defense भी था, पर आज electronic हमारे जिंदगी की एहम जरूरत बन चुकी है, मुझे ने लगता कि कोई भी भारत का व्यक्ति, गाउं में भी चाहे रहता हो, वो बिना electronic समान के गुजारा कर सकता है, मैंने तो कहा, जितना खान पाम का समान जरूरी है, आप शायद खाने का एक meal skip कर जाएं, मतलब जबरदस्ती, खाने के बगार गुजारा हो जाएगा, एक दिन का व्रत भी लोग रख लेते हैं, पर mobile phone का अगर एक दिन का व्रत कहा जाए, मुझे लग रहा है, वो खाने पीने के व्रत से जाधा कठिन व्रत साबित होता है, ये मेरा निजी अनुभव है लोगों से बात करने के बाद, तो ये जो आत्म निर्भरता है, मुझे लग रहा है, ये बहुत जरूरी है, और बहुत सारी चीजे हैं अभी जो हमारे आगे अर्चन बनके खड़ी है, कि हम क्यो नहीं वो mobile phone अपने या बना सकते, क्यो नहीं हम वो टेलेविशन अपने या बना सकते, क से कुछ साल पहले एक शेर था, उसके अंदर पुर्जे थे, वो शेर घुमता था, आपको याद होगा, मेक इन इंडिया का नारा दिया गया था, वो मेक इन इंडिया का नारा, मुझे लग रहा है, पूरी तरह से साकार होने में शायद कहीं सफल नहीं रहा है, अलाकि मैं इस में कोई किसी की आलोचना नहीं कर रहा हूँ, मैं ये कोई राजनीति की गाइनीती से प्रेणा लेकि कोई बात नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि मेक इन इंडिया का मतलब है, कि जिस प्रकार हमारा सर्विस सेक्टर, जो कि 55% हमारी अर्थ विवस्ता का हिस्सा है, हमारा manufacturing से जिसमें China का बरचस्प है, हम क्यों नहीं दुनिया की factory बन पा रहे, आज तक हम क्यों नहीं बन रहे हमारी आबादी है, हमारी भाषा चाइना से क्वावडन है. कुछ हद तक आपको compliance की बात की जाती है compliance inspector राज कह लीजिए compliance कह लीजिए उसको आसान बनानी के जुरूत है हलाकि ease of doing business में हम index में उपर गए हैं इसमें कोई दोर आए नहीं हम काफी उपर गए हैं पर अभी दिल्ली दूर है कहावत है यहाँ चांदी चौक में इस्तिमाल की जाती थी बहुत पुरान है अभी दिल्ली दूर है तो दिल्ली दूर का आरत यह है कि अभी हम उस लक्ष से कुछ दूर है labor reforms की जुरूत है land reforms की जुरूत है आज आप कई factory लगाने जाहिए सस्ती दरों पे आपको जमीन चाहिए हो किसानों का उस पे उस पे opposition आ जाती है किसाब आप यह लैंड नहीं नहीं सकते तो मुझे लग रहा है हमें land reforms की जुरूत है हमें labor reforms की जुरूत है हमें taxation system को और simplify करने की जुरूत है अगर हम यह सब करते हैं तब मुझे लगता है कि make in India और दूसरा एक एहम बात जो मैं बजना वो जरूरी बात यह है कि start-up हम देखते हैं जादा तर आपके mobile phone के app से संबंदे start-up बनते हैं जिसको हम aggregators कहते हैं कोई start-up बना देगा नखाने की delivery का कोई start-up बना देगा डॉक्तरों को इखटा कर देगा पर मैं समयतना हूं कि start-up की अगर सब से जादा आज जरू है manufacturing line में क्यों नहीं आज college से पढ़े लड़के लड़कियां क्यों नहीं आज IIT से और बाकी जगा से पढ़े हुए लड़के लड़कियां एक factory लगाने का सोचते हैं पहले जमाने में factory लोग लगाते थे जब मुझे याद है टाटा बिरला जब बहुत साल पहले जब इन् करीब करीब 6 करोड से जादा MSME है 40% हमारी GDP का इसा MSME के पास है 11 करोड लोगों को MSME नौकरी देते हैं यह पर परन्तु MSME जादा तर छोटे-छोटे ट्रेडर्स हैं छोटे-छोटे दुकानदार हैं छोटे-छोटे होलसेलर्स हैं इसा नहीं है पर उनकी गिंती बहुत कम ह है तो मुझे लग रहा है अगर भारत सरकार ऐसे रिफॉर्म्स लाए हाला कि PLI स्कीम बगरा लाई गई है पर वो PLI स्कीम जादा तर ऑल्रेडी जो मैनिफैक्ट्रिंग सेक्तर में हैं उनके लिए लाई गई है अगर कुछ ऐसी स्कीम लाई जाए कि जो कॉलेट से और अच चोटा चोटा पुर्जे होते हैं कहीं माइक्रोफोन है चोटा सा कैमरा है कहीं सरकेट है यह असंभव नहीं है अगर हम स्पेस पे जा सकते हैं हम रॉकेट बना सकते हैं मिसाइल बना सकते हैं हम सब कुछ बना सकते हैं तो हम ये भी बना सकते हैं सिर्फ जरूरत है मुझे लग रहा है कि start-up की सफलता मैं तभी मानूंगा अगर हम make in India को और manufacturing में start-up शुरू हो जाएं जो कि कम देखने को मिलते हैं असानी से digital start-up शुरू हो जाते हैं services sector शुरू हो जाते हैं तो ये मुझे लग रहा है कि जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे हाला कि हम उस तरफ बढ़ रहे हैं पर ये जो समस्या है चीन के हमारे सामने आई है ये हमें मजबूर करती है ये सोचने के लिए कि क्या हमें ये सब जल्दी करना चाहिए क्या हमारे से समय हाथ से निकला जा रहा है ये जो हमें प्लस वन चाइना पॉलिसी का हम लाब उठाना चाहते है अगर हम चाइना का सब्सिचूट बनना चाहते है दुनिया भर के लिए अभी तो अपने लिए बात हो रही है यहां तो हम दुनिया भर का substitute बनने का भी सोच रहे हैं, अगर हमें ये सब करना है, मुझे लग रहा है हमें manufacturing को तुरंत बढ़ावा देना पड़ेगा, कुछ न कुछ बैट के मंतन करना पड़ेगा कैसे manufacturing को आगे लाया जाए, कि आपके सामने दुबारा ये समस्या कभी भी आत्म निर्भरता जितनी शीकर आए, उतना अच्छा है ये नारे से घटके और ये जमीन पर आजाए, मुझे लग रहा है ये ही इसका समाधान है दिवालिया Company Syntex Industries Limited के अधि ग्रहन के लिए Reliance ACRA ने बोली जीत ली है, ये खबर सुनने में जितनी राहत भरी लगती है, उतनी है नहीं करीब 3,651 करोड रुपए की बोली, उस योजना का हिस्सा है जिसके तहत इस संकट ग्रस्त कपड़ा Company का Market Capitalization और शेरों का मूल जीरो हो जाएगा यानि जिस किसी के पास इस Company का शेर होगा, उसके हाथ कुछ भी नहीं लगेगा मामले की गंबीरता का अंदाजा इस बात से लगाई है, कि मशूर ब्रोकरिज कमपनी, जरोदा के फाउंडर नितिन कामत ने, आज एक ट्वीट के जरिये कहा कि ये चिंता जनक है कि कुछ कस्टमर्स अभी भी सिंटेक्स के शेर्स खरीद रहे हैं, जबकि उसके स्टॉक की कीमत जीरो होना, तै है, क्या है पूरा मामला और आपको क्यों सतर्क रहनी की जरूरत है, जानते हैं, एक्सपर्ट ने क्या कहा हटके, बहुत जल्दी इस ग्रूप ने शुरू में ग्रो किया था, पर मुझे लग रहा है कहीं जाके आगे वो भटक गए और उनके उपर करजे चड़ते गए, उनके इंसॉल्वेंसी फाइल किया गया, जो लोग ललन टॉप के खर्चा पानी के जो डेडिकेटेड वीवर्स अगर वो नहीं जानते के इंसॉल्वेंसी का अर्थ क्या होता है, तो मतलब कंपनी अब बिल्कुल समझ लिए, उसका दिवालिया निकल गया और उसको हवाले कर दि investment funds होते हैं, उसका ये support किया हुआ एक consortium है, तो Reliance और इन दोनों ने मिलके 3651 करोड की बोली लगाई, फुल चार बोलियां लगी, एक wealth fund ने लगाई, एक GACN ने लगाई, एक हिमत सिंगा है जो की rice export करते हैं, उन्होंने लगाई, और एक Reliance ACRE ने लगाई, तो सबसे करोड में Reliance ACRE को, syntax को बेच दिया गया, अब जब बेचा गया, तो Reliance ने ये कहा साब, इसके shares, क्योंकि share market में trade होते थे, उन्होंने कहा, इसके shares तो हम खतम कर देंगे, क्योंकि जब आप company के insolvency में उसको उठाते हैं, तो ये आपकी मर्जी होती है, आप क्या-क्या उठा value ऐसा माना गया, कि इसको zero कर दिया गया, तो shares की value zero होने से, जोगों के पास भी syntax के shares है, या कोई खरीदने की हिम्मत ना करें, इन दिनों में ये normally क्या होता है, कि जब किसी company का Reliance, जैसी company से take over हो रहा होता है, तो लोग उसके share खरीदने को भागते हैं, तो यह हम बलके सतर् assets की होई है, shares जिहां बिल्कुल बदकिस्वती से, shares zero हो जाएं, को बता होगा कि equity shareholders resolution में last होते हैं, पहले जो करजदार होते हैं, उनको पैसा दिया जाता है, फिर जो उसके vendors होते हैं, जिनका पैसा पकाया होता है, उनको दिया जाता है, एक priority list बना जाती है, पैसा किस-किस को दिया जाएगा, इस दूबती होई company का, shareholders बतकिस्मती से, उसके आखे होते हैं, कि को shareholder मालिक समझे जाते हैं, आप equity जब hold करते हैं, तो आपको पास मालिकाना हक होता है उस company का, तो shares बिल्कुल जो हो जाएंगे, बड़ा, हमें खेद हैं, उन लोगों के लिए जिनके पास syntax के shares थे, क्योंकि उनका नुकसान इसमें होने वाला है, अगर आपको माल लीजे, आपके बाद 10,000 के share थे, तो शायद उस shares की value अब जरू हो जाएंगे, तो ये सारा माह है, और एक दफेट कोबर हो जाएंगे, assets तो ऐसा माना जा रहा है कि Reliance हो, ACRI बिल्के, इसको revive करेंग और आप शायद बहुत कम लोग इस बात को जानते हैं कि Reliance निरंतर कोई न कोई कमपनी दुनिया भर में भारत में खरीदने के लिए बकाइदा उनकी एक team बनी हुई है, जो कि खरीदती है, और इसी के साथ साथ भी यही ख़बर थी, कि एक कमपनी है, Clovia, जो कि लाउंजरी भी बनाती है, साड़े 900 करोड में Reliance ने उसको खरीदा, और साथ ही यह डील की भी ख़बर आई, तो देखे, Reliance ऐसा नहीं है, कि मुनाफे वाली कमपनियों को यह खरीदता है, Reliance को जहां लगता है, कि कुछ कमपनी में उनको strategic फाइदा है, और इसके assets काम आ सकते हैं, तो घ भाटे वाली कमपनी को भी खरीदा जा सकता है, सिंटेस इंडस्ट्री का share अब D-List हो जाएगा, और उसकी value zero हो जाएगी, तो जिन लों के पास है, वो इस बात के लिए बदकिस्मती से तयार रहे हैं, हमें एक खेद है इस बात का, और सला मेरी यह है आगे के लिए, कि तो एक fundamental analysis होता है, वो जरूर करें, और कहा सुनी में share मत खरीदें, मतलब किसी ने कहा भया ले लो ले लो ये खबर आई है, अब वहाँ बहुत उड़ती है share market में, corporate circles में, अब वहाँ के basis पे share ना खरीदे, fundamental analysis किसी जानकार की सला से उसकी balance sheet, अगर आपने सिंटेस के जो shareholder ह जिन्होंने खासकर हाल में खरीदा होगा, अगर उन्होंने उसकी balance sheet study करी होती, तो शायद वो share ना खरीते, इसी को fundamental analysis कहते, तो आगे के लिए हम सतर्क करना चाहते हैं, कि जब भी share market में share खरीदे, निवेश के लिए, तो उसकी balance sheet को पूरी तरह से अध्यन करके, analyze करके, समझ कर, invest कर, तो खेक प्रगट करते हूँ, हम आगे के लिए, सभी निवेशकों को, ललन टॉप के जो निवेशक है, उनको सतर्क भी किये देते हैं, और चलते चलते, market updates, युक्रेन रूस तनाव का असर सभी बाजारों से कम नहीं हुआ था, कि चीन में बढ़ते कोरोना की खबरें भी हावी होने, आज शेर बाजारों में अच्छी खासी गिरावट दिखी, सेंसेक्स 571.44 पॉइंट्स गिर कर 57,292 पर बंद हुआ, जबकि निफ्टी 119 रंकों की गिरावट के साथ 17,117 पर बंद हुआ, बैंकिंग, कॉंजुमर गुड्स, IT, ओईल और गास कमप अगले एपिसोर तक अपना खयाल रखें, नमस्कार